Good morning बच्चों, चलिए हम अपने इंगलिश की पढ़ाय शुरू करते हैं आज मैं आपको दे रही हूँ, fill in the blanks with is, am and are जो कि मैं आपको पढ़ावी चुकी हूँ, बता चुकी हूँ जो he, see, it के साथ, is लगता है you, we, they के साथ, यानि की many one से जो one of, more of, one तो, जहां बहुत सारे चीज रहेंगे, plural में तो, R लगेगा, और he, see, it के साथ, is लगेगा और I के साथ, हमेशा, am लगेगा यहां I है, a teacher, यानि की I के साथ, आपको क्या लगाना है, am लगाना है तो, I am a teacher, see, is a girl, he, is a good boy, you are a girl we are students, we are players, they are doctors इस तरह से आपको यह feeling करना है, is, am और are करके आज मैं आपको animals के बारे में बता रही हूँ animals मतलब क्या होता है, जानवर मैं कुछ जानवर के नाम लिखती हूँ, यह आपको याद करना है जानवर में मैं आपको बता रही हूँ, जानवर तीन तरह के होते हैं कुछ एक जानवर होते हैं, domestic animal, wild animal और water animal कुछ जानवर ऐसे होते हैं, animal जिसको हम लोग पालते हैं अपने घर में पालते हैं और उससे कुछ अरजन करते हैं जैसे हम गाई को पालते हैं, भैस को पालते हैं, तो वो हमें दूद देती है और हमें उनसे कुछ income होता है, तो हम बदले में उनको पालते हैं, उनका घर बनाते हैं, उनको खाने पीने के लिए देते हैं कुछ जानबर जंगली होते हैं, जिन्हें हम पाल नहीं सकते हैं, जैसे सेर, बाग, हाथी, चीता, इनको हम पाल नहीं सकते हैं, तो ये जंगल में रहते हैं, प्राकिर्तिक हैं, नैचुरल हैं ये, प्राकिर्तिकी रक्षा करते हैं, और कुछ एनिमल होते हैं, जो वाटर में रहते हैं समुद्र में पॉंड में रिवर सी ओशियन समें बड़े बड़े एनिमल रहते हैं जैसे हुएल हुआ शार्क हुआ अक्टोपर्श हुआ शी हुआ शी लायन इस तरह का आज मैं आपको कुछ डॉमेश्टिक एनिमल का नाम लिख दी हूँ इसको आपको याद करना है जैसे सी ओ डबलू काव काव मिन्स क्या होता है गाय बी यू डबल एफ एल ओ वो फैलो वो फैलो मिन्स भैस ए एम एल कैमेल कैमेल मिन्स उट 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 जो है वो ज़्यादा रगिस्तान में पाया जाता है उट को रगिस्तान का जहाज कहा जाता है क्योंकि ये बालू पर बहुत तेजी से दौरता है जी ओ एटी गोट गोट मिन्स बकडी ओ एक्स ऑक्स ऑक्स मिन्स बैल एच ओ आर एस सी होर्स मिन्स घूरा एडवल एस एस मिन्स गदहा यह जितने भी एनिमल हैं यह डोमेश्टिक है यानि कि पालतू है इन्हें हम पालते हैं तो यह आपको नाम और इस्पेलिंग इनका दोनों इस्पेलिंग के साथ आपको याद करना है